हेलो स्टूडेंट, यदि आज आपका 16 फरवरी का पेपर देने जा रहे हैं आप, तो आज आपका क्वेश्चन यहाँ पर मैथ का आ गया है, bihar board का वायरल लीक क्वेश्चन। यदि आपका आज 16 फरवरी का पेपर आप लोग का है तो इस पेपर को जरूर देख कर जाए, क्योंकि 100% आपका वायरल क्वेश्चन पेपर है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपका सेम टू सेम जाकर आपके पेपर में लड़ेगा। तो आपका आज एग्जाम है 16 फरवरी का, तो आज आप इस क्वेश्चन को जरूर देख कर जाए, वरना आप बहुत पछताएंगे, क्योंकि 100% आपका ये वायरल क्वेश्चन पेपर है आपका। तो इसको पूरा देख कर जरूर आप लोग जाएँ। चलिए हम फटाफट से बिना टाइम गंवाए हुए चालू करते हैं। हम आंसर यहाँ पर बता रहे हैं आप लोगों को, यहाँ पर जल्दी जल्दी में बताएंगे क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर टाइम नहीं है, ठीक है बच्चों। चलिए देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है। यहाँ पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर ऊपर देख लेंगे, 100 क्वेश्चन है और 100 क्वेश्चन में से आपको कोई 50 का उत्तर देना है, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन है एक बटा रूट दो क्या है, तो एक अपरिमेय संख्या, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है। नेक्स्ट सवाल है आपका कि बहुपद दिया है इसका और अल्फा इंटू बीटा का मान पूछ रहा है, तो इसको जब बनाएंगे आप सॉल्व करेंगे, फार्मूला होता है माइनस अल्फा इंटू बीटा का फार्मूला होता है सी बटा ए, तो आपका ऑप्शन नंबर क्या आएगा आपका, आपका यहाँ अल्फा इंटू बीटा पूछा है तो सी बटा ए होता है तीन बटा एक, यानी ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं बच्चों, यहाँ देखिए यहाँ पर जो आपको भारी सवाल है उसे छोड़ दीजिए। उसका अगर मान लो कि आपका 100 क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन में से आपको 85 हल करना है, तो आपको जो लेंदी क्वेश्चन है जो जिसको बनाने में टाइम लगेगा उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हम भी इसको नहीं बनाए हैं, छोड़ दिए हैं, हालांकि बनाएंगे तो इसका आप, आप बना सकते हैं, बनाकर इसका आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। आगे सवाल लिखे, यहाँ पर दो संख्याओं का गुणनफल दे रखा है और एक यहाँ पर म सा दिया होगा, दिया, दिया है और ल से पूछ रहा है, तो इसमें आपको इससे भाग करना है, 23 से भाग करेंगे तो आपका 690 इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट सवाल, इसका मौसा निकालना है। मौसा मतलब दोनों में जो कॉमन है उसके कम घात वाला, तो यहाँ पर दो में दो कॉमन है, इस पर तीन घात है, इस पर दो घात है, तो कम घात वाला लेंगे अगर मौसा कहेगा तो, लसा कहेगा तो अधिका घात वाला। और फिर इस तीन मैच कर रहा है और तीन के तीन घात लेंगे, है ना, और ये पाँच लेंगे और इस सब गुना करेंगे, देखेंगे आपका आंसर कितना आएगा, आपका शायद तीन सौ आपका साठ आएगा। कितना आएगा, तीन सौ, सॉरी तीन सौ साठ नहीं आएगा, यहाँ पर आपका एक सौ अस्सी आएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, बोल रहा है क्वेश्चन नंबर छः, इनमें कौन बहुपद नहीं है। तो बहुपद कौन नहीं है, जो बटा में एक्स रहता है वो बहुपद नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका आप लोग हल करना सवाल को और हल करना देखना इसका आंसर क्या आएगा, आपका अनंत हल होगा, क्योंकि यहाँ पर A one by A two का अनुपात जो होगा वहाँ पर आपका अनंत हल, हल, हल वाला आएगा। यहाँ पर मूलों का योगफल देगा, गुणनफल देगा और दिया है, और यहाँ पर आपको नेक्स्ट सवाल में यहाँ पर मूलों का योगफल और गुणनफल दे रखा है और बहुपद निकालना है तो फार्मूला लगाएंगे एक्स स्क्वायर माइनस होता है और मूलों का योगफल आपका चार है और एक्स लगता है, फिर मूलों का गुणनफल लगता है प्लस में, तो आपका answer correct option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर आपका नौ क्या कह रहा है, इसमें आपका इस प्रकार समीकरण दे रखा है और इसका एक अद्वितीय हल है कि नहीं है, तो क्या है इसका के का मान क्या होगा, तो A one by A two not equal to B one by B two होता है, तो ए वन इसका चार है और बटा ए टू आपका दो है और not equal to B one आपका इसमें एक है के है और बटा इसमें आपका दो है, दो से दो कट गया, के नॉट इक्वल टू चार, ऑप्शन इसका सी करेक्ट आंसर होगा। बोल रहा है नेक्स्ट सवाल, इसमें कौन द्विघात समीकरण है, तो देखो बाटा में जो एक्स होता है वो नहीं होता है, बाटा में एक्स यहाँ पर भी है नहीं होगा, और यहाँ पर इसको करेंगे तो ये कट जाएगा, ये भी नहीं होगा आपका ऑप्शन नंबर, सॉरी ये, ये अब रूट में रहता है एक्स वो भी नहीं होता है आपका, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है कि मूल व्युत्क्रम है तो यहाँ पर क्या होगा, तो मूल व्युत्क्रम होता है तो सी वाला जो होता है अचर पद फर्स्ट वाले के बराबर होता है, मतलब सी लास्ट वाला फर्स्ट वाले के बराबर होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, मूल्यों का योग निकालना है तो माइनस बी बटा ए होता है, आपको पता है, तो यहाँ पर माइनस बी, बी का मान माइनस में छः में है तो ये प्लस में छः हो जाएगा, और ए होता है एक्स स्क्वायर के आगे वाला तो एक है तो एक से भाग करेंगे छः को तो छः ही आएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा आंसर। नेक्स्ट एक्स बराबर छः के आलेख कैसा होगा, एक्स का अगर मान दिया है यहाँ पर तो वाई के समांतर होगा, तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट वाला देखिए यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपका वायरल क्वेश्चन पेपर है, पूरा क्वेश्चन को आप लोग देखो और एग्जाम दो, बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बन करके आएगा, मेरा गारंटी है। और ध्यान दो, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो, आपका तुरंत ही बाकी सभी पेपर का हम लोग वायरल क्वेश्चन आपको देंगे। और इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा और आप का, का, कहाँ से इस प्रकार से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं सब बताएंगे, आपका सब्जेक्टिव भी कहाँ मिलेगा इस वीडियो के बीच में बताएंगे हम। ठीक है, नेक्स्ट सवाल बोल रहा है कि एक्स अक्ष पर एक बिंदु कौन है, तो एक्स अक्ष का नियामक होता है एक्स कमा जीरो, मतलब पहला होता है बाद वाला नहीं होता है, सके वाई जीरो होता है, तो इसमें तो ये दोनों में कोई जीरो नहीं है, इसमें एक्स से जीरो होती तो होगा नहीं, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल यहाँ पर ए पी के एनवा पद का फार्मूला बताना है, तो आपको मालूम है कि ए बार ए एन बराबर A plus N minus N into D होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है तीसवा पद निकालेंगे, ए एन का फार्मूला लगाकर लगा निकालेंगे, आपका ये बुक के सवाल है, आपका देख सकते हैं आपका option number B correct answer आएगा। यहाँ पे इसमें कौन पदों की संख्या कितनी है, तो आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो पद की संख्या निकालना होता है तो कुछ नहीं किया जाता है, लास्ट में से शुरू घटाते घटा दिया जाता है, तो दो सौ पाँच में से सात घटेगा तो एक सौ अंठानवे, और यहाँ पर भाग कर दिया जाता है इसके सार्वंतर से, सार्वंतर छः है तो भाग करेंगे तो तैंतीस होएगा, और एक तैं जो भी आता है उसे एक जोड़ दिया जाता है, तैंतीस से एक अधिका चौंतीस, ऑप्शन बी हिस्सा हो जाएगा। ठीक है, ये आप चाहें तो फार्मूला लगा करके आप बनाएंगे तो बन जाएगा।
नेक्स्ट सवाल देखेंगे यहाँ पर कि एनवा पद का इसका मान निकालेंगे तो इसका आपका यहाँ पर ए आंसर इसका आएगा, केवल आंसर हम बता दे रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए मूल बिंदु से दूरी निकालेंगे, रूट अंडर क्या होता है, X square plus Y square होता है, तो यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो चार का स्क्वायर आपका सोलह होगा, तीन का स्क्वायर नौ होगा, दोनों जोड़ने का पच्चीस आएगा, पच्चीस का वर्गमूल हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा। क्लियर। इसका आंसर सबको पता है कि इसका आंसर आपका कितना आता है, एक आता है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, मध्य बिंदु का नियामक निकालना है तो एक्स वाले को एक्स के साथ जोड़ करके वाई वाला को वाई के साथ जोड़ करके आधा कर देना होता है, तो इसका ऑप्शन कितना आएगा आपके बी आंसर होगा। इसमें भुज कौन है, तो एक्स वाले को भुज बोलते हैं, तो एक्स की जगह पर माइनस तीन है, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बोल रहा है कि द्वितीय चतुर्थांश में के नियामक कौन होता है, द्वितीय में क्या होता है, माइनस प्लस होता है, तो माइनस प्लस कहाँ पर है, तो माइनस प्लस आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में है, option number B correct answer होगा। नेक्स्ट सवाल, केंद्रक का नियामक निकालना है तो तीनों बिंदु को तीनों एक्स वाले भाग को जोड़ करके तीन से भाग कर दिया जाता है और वाई वाले को जोड़कर तीन से भाग कर दिया जाता है, और ऐसे आप करेंगे और करके निकालेंगे तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, ए बी सी समकोण त्रिभुज है और सी बराबर नब्बे डिग्री है, तब ए प्लस अगर सी बराबर नब्बे डिग्री है, कोण यहाँ पर सी है नब्बे डिग्री है, यहाँ ए और बी है, तो जब ई नब्बे हो गया है तो हई दोनों मिलाकर नब्बे ही होता है, ए और प्लस बी मिलाकर नब्बे ही होता है, तो कॉस ए प्लस बी का मान निकालना है, मतलब नब्बे डिग्री का मान निकालना है, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, 28 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त की परिधि क्या होगी, तो इसका व्यास दिया है तो त्रिज्या निकाल कर जब परिधि का फॉर्मूला लगाएंगे तो आपका अट्ठासी मीटर आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा। नेक्स्ट सवाल, वृत्त के सबसे लंबी जीवा को व्यास कहते हैं, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। इसका मान निकालेंगे आपका एक आएगा, option number B correct answer होगा। इसका तो सबको मालूम है, कट करके एक आता है, इसका कट करके एक आता है, बीच में प्लस है तो दोनों जोड़ करके दो कर देगा आंसर इसका, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर साइन थीटा का मान दे रखा है ए बटा बी और कॉस का मान निकालना है, जब इसे आप निकालेंगे सॉल्व करेंगे तो option number B correct answer आएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, साइन थीटा का मान दे रखा है, कॉट थीटा का मान निकालना है, पी बटा एच का मान दिया है, बी का मान निकाल कर कॉट थीटा का मान निकालेंगे आप तो ऑप्शन नंबर बी रूट तीन आंसर आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए रूट तीन बराबर टेन टू थीटा है, रूट रूट तीन बराबर टेन टू थीटा बराबर तीन है, रूट तीन से किससे काट दो रूट तीन बार में, रूट तीन जो है थीटा के कितने डिग्री का मान होता है, तो आपका होता है साठ डिग्री का, तो टू थीटा साठ डिग्री के बराबर है, तो बोला है कि थीटा का मान निकालना है, तो दो से भाग कर देंगे साठ को, तीस डिग्री आंसर इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, साइन नाइन्टी माइनस थीटा कितना होता है, तो कॉस थीटा होता है, बिल्कुल आसान प्रश्न पूछा गया है। आगे देखिए, आर त्रिज्या वाले वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर देख लेंगे यहाँ पर, ऑप्शन नंबर कौन होगा आपके, डी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ अनुपात दे रखा है, परिधियों का अनुपात पूछ रहा है तो वर्गमूल निकाल देना है इसका, तीन का नौ का वर्गमूल तीन और चार का वर्गमूल दो होता है, तो ऑप्शन ए ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर त्रिज्या वाले अर्ध गोला का संपूर्ण क्षेत्रफल क्या होता है? तो अर्ध गोला का संपूर्ण क्षेत्रफल जो जो होगा आपका थ्री पाई आर स्क्वायर होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर त्रिज्या दिया है और ऊंचाई दिया है और बेलन का आयतन पूछ रहा पूछ रहा है, तो पाई आर स्क्वायर एच फॉर्मूला लगा, लगाएंगे या सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर कितना आएगा, ऑप्शन नंबर ए आएगा, इसका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अड़तीस नंबर सवाल देखिए, अड़तीस क्या कह रहा है कि यहाँ पर गोला का व्यास दिया है, आयतन निकालेंगे आप तो फार्मूला लगाएंगे four by three pi r cube वाला, तो व्यास से यहाँ दिया दे रखा है तो इससे त्रिज्या निकल जाएगा, तब इसका फार्मूला लगाने पर आपका ऑप्शन नंबर सी आएगा यहाँ आंसर यहाँ पर। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर त्रिज्या दिया है, ऊंचाई दिया है और शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे आप, तो यहाँ पर क्या करना है, त्रिज्या दिया है, ऊंचाई दिया है ना, तो त्रिज्या इसका शंकु का दे रखा है आर और ऊंचाई एच दिया है कितना आपका बारह, यहाँ पर आर दे रखा है, ये आपका आर है, ये एच है। एल निकालने के लिए दोनों का वर्ग करके जोड़ करके वर्गमूल निकालेंगे तो एल निकलेगा, तेरह निकलेगा। और शंकु का संपूर्ण वक्र वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर एल होता है। तो पाई का तो मान भरना नहीं है, नहीं है क्योंकि ऑप्शन में पाई रहे। आर का मान आपका पाँच दिया है, एल का मान तेरह दिया है, तेरह पच्चीस पैंसठ हो जाता है। इसका आंसर आप लोग खुद से बनाने बनाइएगा, आपके आंसर पैंसठ आएगा। ठीक है, खुद से बना कर चेक कर लीजिए फटाफट से। घन का एक भुजा पाँच है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है छः ए स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस से गुणा करेंगे छः में तो पच्चीस छः के कितना आता है, डेढ़ सौ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, है ना, बीस प्राकृतिक संख्या का योग निकालना है, तो अगर प्राकृतिक संख्या का योग निकालना होता है तो जो दिया होता है उस अंक के में उसी अंक से एक अधिका इक्कीस से गुणा करते हैं और दो से भाग कर देते हैं प्राकृतिक संख्या के लिए। दो से कटेगा दस बार में और इक्कीस दहा का दो सौ दस, इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी होगा। इसमें बहुलक सबसे अधिक बार कौन आता है, आ रहा है, आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसका बहुलक कौन होगा बयालीस नंबर सवाल का। ठीक है, आप यहाँ बताएंगे ए प्लस बी का समांतर माध्य क्या होगा, तो आपका कौन होगा यहाँ पर, ये बी नंबर होगा, दोनों को जोड़कर दो से भाग कर देना है। आप बताएंगे कि कल का आपका हिंदी का पेपर कैसा गया है, मस्त गया है कि नहीं गया है, बताए थे बहुत क्वेश्चन उसमें सेम टू सेम मैच किया है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर बारंबारता सा है ना, बारंबारता सारणी का माध्य बहुलक क्रमशः दिया है तो माध्यिका निकालना है, तो माध्यक का तीन गुना तीन माध्यक माइनस दो माध्य बराबर बहुलक होता है। जब फॉर्मूला लगाएंगे मान भरेंगे तो आपका आंसर आएगा यहाँ पर चौबीस आएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। इसका माध्यिका निकालना है तो माध्यिका निकालने के लिए आरोही क्रम में सजाते हैं, तो सबसे पहले बढ़ते क्रम एक दो चार पाँच छः सात है ना, हो गया, सब सब सबका सब सज गया। उसके बाद से करते क्या है कि इधर दोनों दोनों साइड से काटते हैं कहा गो, इधर से ही, इधर से ही, इधर से ही, एक मिनट, कोई छोटा हुआ है, एक दो, यहाँ पर चार छोटा हुआ है, छः नौ छोटा है, इधर से नौ, और तीन इधर कट गया, तीन इधर इधर कट गया, बीच में जो बच गया पाँच, पाँच वहीं आपका आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो, बी होगा इसका पैंतालीस का। नेक्स्ट सवाल, प्रायिकता की घटना कौन नहीं हो सकती है, तो एक पॉइंट पाँच नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, निश्चित घटना की प्रायिकता कितना होता है, आपका एक होता है और अनिश्चित का जीरो होता है। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर त्रिज्या दे रखा है गोला का और बोल रहा है कि एक नौ सेंटीमीटर के बेलन की ऊंचाई बनाते हैं, इसे क्वेश्चन को छोड़ दो आप, नहीं आ रहा है तो इसका हालांकि आंसर आपका बनाओगे तो ऑप्शन नंबर कौन आएगा, ए आएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल, यहाँ दे रखा है कि यहाँ पर एक, यहाँ पर ऊर्ध्वाधर स्तंभ की ऊंचाई और जमीन पर छाया दोनों बराबर है, इसके बराबर है दोनों, तो दो, दोनों बराबर होता है तो कोण बनता है, याद कर लो पैंतालीस डिग्री कोण बनता है। जब लंब और आधार बराबर होता है तो पैंतालीस का कोण बनता है, option number C correct answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल बोल रहा है कि इसका मौसा निकालना है, तो मौसा भार संख्या है कि मौसा महत्तम एक होता है और लघुत्तम निकालने के लिए दोनों में गुणा करते हैं, तो महत्तम पूछा है तो एक आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है कि इसमें कौन आर के संबंध के लिए कौन सही है, तो इसका आर जो होता है जीरो के बराबर या बड़ा हो सकता है लेकिन बी से छोटा होता है, ऑप्शन नंबर सी। इसका मूलों की प्रकृति कैसा होता है, डी का मान निकालेंगे, बेचक निकालेंगे, चेक करेंगे तो निगेटिव आएगा तो उसका अस्तिक हल होगा, अस्तिक मतलब काल्पनिक हल होगा। नेक्स्ट सवाल, थ्री थीटा बराबर दिया है नब्बे डिग्री, तो थीटा के बराबर हो जाएगा तीस डिग्री कट करके, तो कॉस थीटा यानी कॉस तीस का मान कितना होता है, तो कॉस तीस का मान आपका होता है क्या होगा, कॉस तीस का मान आपका हो जाएगा root three by two, option number C. Next सवाल देखिए, यहाँ पर इसका आंसर आप लोग कमेंट करेंगे या छोड़ दीजिए, यहाँ पर इसको बना कर आप कमेंट करेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए सवाल नीचे इसमें दे रखा है एक्स प्लस वाई बराबर चौदह और एक्स माइनस वाई बराबर चार है, तो हल निकालना है। तो इसका आसान होता है, पहले चौदह चार जोड़ लो, अठारह, अठारह का आधा कर लो, कितना आ गया, सॉरी चौदह चार कितना हो गया अठारह, है ना, अठारह के एक मिनट, है ना, चौदह चार कितना हो गया आपका अठारह, अठारह का आधा नौ, ये एक्स का मान हो गया, है ना। अब घटा कर आधा करेंगे, एक बार जोड़ कर एक बार घटा कर, चौदह में से घटा चार तो आ गया दस, दस का आधा कितना होगा पाँच, तो वाई का मान हो जाएगा पाँच, आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, यहाँ दे रखा है कि त्रिभुज ए बी सी है और डी ई एफ है, तो यहाँ पर इस प्रकार दे रखा है A B C, A B C और डी ई एफ दे रखा है, और यहाँ पर जो ए बी है वो किसके बराबर है, ए ए बी और डी ई का अनुपात दे रखा है ये वाला, और फिर यहाँ पर दे रखा है आपका बी सी और एफ डी, बी सी और एफ डी दिया है, दोनों में कॉमन कौन है यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर डी, तो बी डी के बराबर होगा, बी डी के बराबर होगा, ऑप्शन नंबर सी। ऐसे क्वेश्चन छोड़ देना चाहिए आपको, बहुत क्वेश्चन आपके आसान आसान क्वेश्चन है, पचासी तो बनाना है ना, बाकी सब छोड़ दो। इसको थेल्स पर लगा कर सॉल्व करोगे तो आपका आंसर छः आएगा, केवल आंसर बता रहे हैं हम, ठीक है, टाइम नहीं है हम लोग के पास। देखो घटना घटित होने की प्रायिकता है ना, होने के पर पी हो तो कौन सही है, तो पी जो होता है जीरो से बड़ा होता है या बराबर होता है, लेकिन एक से छोटा और बराबर हो सकता है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर होगा, ठीक है। इसका मान आप निकालोगे आंसर तो इसका एक आएगा, ठीक है। बोल रहा है कि एक्स अक्ष से दूरी, अगर एक्स अक्ष से दूरी कहेगा तो वाई वाला आंसर छः इसका हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर अब बी होगा। नेक्स्ट वाली कौन संख्या है, देखो पॉइंट के बाद ये संख्या रुक गई है तो परिमेय संख्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट वाल इसका किसका दशमलव प्रसार शांत होगा, सॉल्व कीजिएगा तो आपका ये वाला शांत आपका आएगा, आप नीचे वाला ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट वाल ये दोनों का मौसा निकालना है, महत्तम निकालना है, दोनों का महत्तम निकालिएगा आपका बारह आंसर आएगा। नेक्स्ट सवाल आइए आपका त्रिघात बहुपद में है तो याद कर लो इसका जो फार्मूला होता है आपका होता है सी बटा ए होता है, क्या होता है सी बटा A, option number B. Next सवाल देखिए, और इसी में अगर आपका नेक्स्ट सवाल आपका है alpha into beta into gamma, वो होता है माइनस डी बटा ए होता है, ठीक है। आगे देखिए सवाल यहाँ पर बोल रहा है क्वेश्चन क्या, पैंसठ नंबर, इतना का एक शून्य एक तीन है तो के का मान निकालना है, तो के का मान निकालोगे तो आपका कितना आएगा, आपका यहाँ पर आपका शून्य इसका तीन है तो आपका तीन मान भर देना है इसमें और शून्य के बराबर कर देना, निकालना मान तो आपका इक्कीस आएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखो यहाँ पर आ गया त्रिघात बहुपद का, यहाँ पर यहाँ पर alpha into beta into gamma तो आपका होता है माइनस डी बटा ए होता है, डी के जगह पर सात है तो हो जाएगा माइनस सात और ए के जगह पर चार है तो माइनस सात बटा चार, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए यहाँ पर क्या है, इससे कितने हल होंगे, तो A one by A two करेंगे और निकालेंगे इसका अनुपात करके तो अद्वितीय हल इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट सवाल, इन सब अगर असंगत है तो असंगत का रेखा कैसा होता है, समांतर होता है, असंगत का कोई हल नहीं होता है, ठीक है। आगे देखिए इसका हल निकालेंगे आप लोग तो इसका ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट सवाल, इसका आप लोग निकालेंगे, हल करेंगे, सॉल्व करेंगे, छोड़ दीजिएगा, क्वेश्चन लेंदी है, आप लोग से नहीं बनेगा, छोड़ दीजिएगा इसे, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी आंसर होगा खैर, लेकिन आप लोग छोड़ देना आप लोग को इस सवाल, ठीक है। जो आसान है उसी को करना है। इसमें ए का मान निकालेंगे आप लोग, इस ए का मान निकाल कर बताएंगे इसे कितना आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए यहाँ पर बोल रहा है यदि इसका मूल वास्तविक और बराबर है तो के का मान, यानी आपको दो सवाल हम दे दिए हैं यहाँ पर इकहत्तर और बहत्तर, या दोनों छोड़ दो आप लोग, ठीक है। जो नहीं आ रहा है छोड़ा है इसे छोड़ दो, जो आ रहा है उसी को बनाओ, क्योंकि पचासी तो बनाना है ना। तो चलिए हम दो तीन क्वेश्चन छोड़ दिए, हम भी हम भी सॉल्व नहीं किए हैं उसे, ठीक है, टाइम लगेगा सॉल्व करने में। इसका समांतर श्रेणी का हल निकालेंगे भी छोड़ सकते हैं आप लोग, या जब क्या करेंगे इसके सर्वांतर इसके सर्वांतर दोनों निकाल कर बराबर करेंगे तो आंसर आपका यहाँ पर ए आएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर आठवां पद निकालना है तो आपका कितना आ जाएगा, आपका option number B correct answer होगा। इसका देखो इसे निकालना है तो प्रथम तीन पद, तो एन का मान अगर एक भरते हो तो ती, दो एकम दो एक तीन हो जाएगा, दो भरते हो एन का मान तो चार एक पाँच हो जाएगा, तीन भरते हो तीन एक छः एक सात हो जाएगा, तीनों को जोड़ दो पाँच तीन आठ आठ पाँच आठ सात सात पंद्रह, ऑप्शन नंबर कौन होगा आपका ये हो जाएगा, ठीक है। ये देखो मध्य बिंदु है तो ए का मान निकालना है, तो मध्य बिंदु है तो ए का है ना, इस दोनों का मध्य बिंदु ये है तो ए का मान निकालना है। ए किस पर है तो एक पहले वाला भाग पर है, तो पहले वाला भाग का मान निकालो। तो पहले वाला भाग का बीच का बिंदु माइनस छः और माइनस आठ, दो माइनस आठ हो गया, इसका दो से भाग कर देंगे और यही किसके बराबर है, आपका ए बटा दो के बराबर है। दो दो कट गया तो ए का मान आ गया माइनस आठ, ऑप्शन नंबर कौन होगा, ए होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल, केंद्रक निकालना है, सब लोग निकाल लीजिएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए ए आएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पर इसको आप निकाल लीजिएगा तो आपका आंसर एक अनुपात दो आएगा। ठीक है, आप लोग करके चेक कीजिएगा। ठीक है, इसको आप कीजिएगा, हालांकि छोड़ दीजिएगा, अगर भारी क्वेश्चन छोड़ दीजिए, आपका पचास क्वेश्चन हो गया, कम से कम पैंतीस क्वेश्चन तो अभी तक करा दिए हम, जो कि आसान आसान है, है ना। इसको सॉल्व कीजिएगा आप, थेल पर रहे पैंतीस का आंसर आठ आएगा। क्या आएगा इसका आंसर, आठ आएगा। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर अनुपात दे रखा है, माध्यिका पूछ रहा है तो वर्गमूल निकाल लो। ये देखो कितना आसान सवाल है, पाँच का वर्गमूल पच्चीस का वर्गमूल पाँच और उनचास का वर्गमूल सात होता है, तो हमारा उन से ही धपा गया है, फोटो खींचा गया है तो ये तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर भी होगा पाँच अनुपात सात होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल इसका देखिए, ए और बी का मान दे रखा है, ए का मान चार, बी का मान पाँच और सी का मान तीन है, तो बी क्या है, है ना, जानते हैं पाइथागोरस पर में तीन चार पाँच में आता है पी बी एच, लंब कर्ण, लंब आधार कर्ण इस रूप में होता है, और जो कि दिया है तो समकोण त्रिभुज होगा, नब्बे डिग्री बनाएगा ये। ठीक है, आगे देखिए बाहरी बिंदु से स्पर्श रेखा कितनी खींची जा सकती है, तो वृत्त के बाहरी बिंदु से दो स्पर्श रेखा खींच सकते हैं, ऑप्शन कौन होगा आपके बी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, यहाँ पर पी से पी टी केंद्र, वो केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है, यानी ये केंद्र वो है, इसका यहाँ पर पी से एक स्पर्श रेखा खींची गई है। ओ टी की लंबाई पी टी, ओ टी की लंबाई जो है यहाँ से वो है, ओ टी की लंबाई आपका छः है और ओ पी की लंबाई जो है आपका दस है ये, तो ये आपका लंब बनाता है, तो ये कर्ण हो गया, ये लंब हो गया। दस के स्क्वायर में से छः का स्क्वायर घटाओगे तो दस का स्क्वायर सौ, छः का स्क्वायर छत्तीस घटाओगे तो आएगा चौंसठ, और चौंसठ का वर्गमूल निकालोगे तो आ जाएगा आठ, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर देख लो, पढ़ लो, वृत्त के केंद्र दिया है, केंद्र के बीच का कोण दिया है कौ डिग्री, एक सौ तीस डिग्री दिया है, और बाहर से यहाँ पर दोनों छोर के पर है ना, वृत्त की दो दो त्रिज्याओं के बीच का कोण इतना दिया है, और उन दोनों त्रिज्याओं के छोर से एक स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण, स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण बताना है, तो ये दोनों को मिलाकर कर एक सौ अस्सी होता है। जब ये एक सौ तीस हो गया है तो भाई पचास होगा तभी पूरा होगा, होगा एक सौ अस्सी, तो आंसर कितना हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट सवाल, एक बाई दो किसके बराबर है, तो कॉट पैंतालीस, कॉस पैंतालीस का ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर क्या होगा, साइन का मान जीरो होता है, टेन पैंतालीस का मान एक होता है, तो माइनस एक आंसर इसका आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल, थीटा मान के बराबर मान भरोगे, यहाँ पर मान भर कर निकालोगे तो आंसर इसका तीन आएगा। नेक्स्ट सवाल, इसका मान निकालोगे मान भर करके तो आपका यहाँ पर एक आए, सी आएगा, इसलिए बोलते हैं कि पूरा मान याद कर लो आप लोग। ठीक है, इसका मान निकालेंगे आप लोग तो इसका ऑप्शन नंबर बी आएगा, ठीक है। इसका मान निकालेंगे आप तो यहाँ पर पाई रखा जाएगा, पाई आएगा, ठीक है। इसका निकालेंगे आप लोग, इसका आंसर निकालोगे तो इसका आंसर कितना आएगा आप लोग कमेंट करके बत-, इसमें कोई नहीं, ठीक है। इसका देखिए यहाँ पर एक गोले की त्रिज्या अधिक कर दिया जाए तो मूल है ना, मूल गोले और नए गोले का अनुपात कितना होता है तो आठ अनुपात एक होता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इसका हल आप नहीं किए हैं, आप लोग कीजिएगा हल और बताइएगा आंसर कितना आएगा। इसका हल आप लोग क्षेत्रफल दे रखा होता है तो आयतन निकालने के लिए सबके ऊपर से स्क्वायर निकाल लेते हैं, वर्गमूल निकाल लेते हैं। इसका एक्स, एक्स, एक्स स्क्वायर का वर्गमूल एक्स होगा, वाई स्क्वायर का वाई और जेड स्क्वायर का जेड होगा, यही आयतन हो जाएगा आपका। ऑप्शन नंबर कौन होगा, आपके डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, यहाँ देखिए आसान सवाल दिया माध्यिका, इसको निकालेंगे तो आंसर आपका पाँच आएगा। नेक्स्ट सवाल बहुलक का मान क्या होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर चार सबसे अधिक बार आ रहा है। ताश गड्डी बावन गो है, इसमें से बेगम निकालने के प्रक्रिया तो बेगम कुल चार गो होता है, बावन को पता है तो भाग करेंगे तो एक बटा तेरह ऑप्शन नंबर ये आएगा। तो ये रहा पूरा। अगर आप चाहते हैं कि इसका सब्जेक्टिव भी करा दें तो आप लोग कमेंट करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर लेंगे। Thanks for watching this video.